अगर यहां पर अपना नतमस्तक किया अगर यहां पर आकर के माता की पूजा करते हैं इस तरह 16 बार उचड़ाई किया और 17 बार सब्सक्राइब करते हैं यहां पर यहां पर बहुत ही प्राचिन मंदिर जिसका नाम है ब्रह्मानी अस्थान तो फिलाल हम लोग जो है इस मंदिर को आज आप लोगों को दिखाने वाले हैं 37 मंदिर से जुरा जो भी कहानिया है जो भी इतिहास है वो सारे चीजों को जानने की कोशिस करेंगे हम लोग फिलाल अभी पहुँच चुके हैं मन्दिर और मन्दिर में पूजारीजी हैं हम लोग पूजारीजी से बात करेंगे और इस मंदिर से जुरा जो भी इतिहा से उसको जानने का कुसिस करेंगे तो वीडियो मेंट तक बने रही है क्योंकि आज का जो वीडियो बहुत यादा खास होने वाला है तो दोस्तों अभी हम लोग ब्रामनी असान मंदिर के प्रांगन में खड़े हैं अघर एक बार किसी ने अगर आकर यहां पर अपन नात्मस्तक किया। यहां पर मांगते हैं तो फुर्न होता है तो हर मंगलवार के दिन ऐसा कहा जाता है किया पांश सच्चे हम लोगों की भीर होते ही हैं साथ में सनिवार के दिन भी बहुत ज़्यादा यहां पर भीड देखी जाती है तो फिलाल हम लोग अंदर जाते हैं और पंडी जी से बात करने की कोशिश करते हैं और जानते हैं साड़ी चीज़ों को कि दोस्तों हमें पंडी जी मिले हैं जो कि ब्रामिय अस्थान में हैं और यहां पर पूजा का काम संभालते हैं तो हम लोग इन से इस मंदिर के बारे में सारी कहानिया को जानने का प्रयास करेंगे तो पंडी जी आपका सुबनाम क्या हो गया दित्वकुमार पंडी जी हम लोग को जानना है कि जो ब्रामिय अस्थान मंदिर है इसके क्या कुछ कहानिया है इसके कहानि बहुत है ऐसे यह गाउं जो है लद्मा गाउं है यहां धनी लोग रहते थे और यह बगल में तपा उसको मलव आनहर हो जाता था उसको नहीं ना गोरा कर उसका दिखाई पड़ता था ना उसका अधर अधर अदमी को इस तरह 16 वार उचड़ाई किया और 17 मा बार उंत में लोटकर चला गया मतलब की बापस मामा ब्रामी का किर्पाई इस कहों पर बहुत ज्यादा अधर का निर्मांद तो बता मैं शकते हैं बहुत इस वह पर अक्यूंज मान इस मंदिर में किस दिंज है सबसे अधर देखिया उसा था है मंगल वार को मंगल वार को देवी का दिन है इसलिए यहां ज्यादा बीर होती है यहां कोई मेला वगेरा एक सा कुछ लगा जाए ज पूरे दीन भर में चेहाजार के बीड़ा और इस मंदिर में क्या कुछ किरिया कलब करवाय जाता है? साधी सनी को देखिएैगा श्री ऐसे करें मंदी धज여 जो फिलाल अगर कहा जाए तो किस तरीके से बिकास किया जार देıllिया स्टरीओ मामा यह अपने आप अभिकास मंदिर हैं अच्छा इनका कोई परचारा कोई अथी नहीं है अपने आप मतलब की लोगों का दिल में बैठ रहे हैं कि सुनते हैं किस मंदिर में जो लोग भी आते हैं जो भी मनत मांगते पुर्न हो जाता है इसलिए आप आये मंगल को यह चीजी ट्रै किजिए अपने पता लगेगा कि क्या चीजी और प्रशाद के रुप में बतासा है यह लडू है नारियल उत्तम माना जाता है अच्छा लो जो कि पिंडी पड़गी मतलब की धारने का बहुत पूरा ना है तो पंडी जी से हम लोग को बहुत कुछ जानने को मिला तो बहुत बहुत धनेबाद पंडी जी बहुत करें शो दोस्तों फिलाल हैं मंदिर के बहर में और आपको बता दुत पीछे देखेगा तको चोटी सी नदी जैसे आपको दिख रहे होगी फिलाल इसके बात करो तो यह मंदिर के बहुत काफी भीड होता है जो भी लड़वा नदावा गाउं के जो लोग है यहां पर आते हैं फिलाल आपको दिखा दूति ये कुछ घाट है और अभी पानी फरसका में आप देखे आगा तो क्योंकि अभी गर्मी खिसेन तो सूखा हुआ है अधर देखे आगा तो सीरिया जो इसारे डेवलब किया जा रहा है भी ताकि जो अच्छ यहां पर अच्छे तरीके से किया जा चुके तो यह कुछ फिलाल बाहर में भी है जहां पर च्छट के लिए एक छोटा सा घाट भी जो है बनाया जा रहा है तो दोस्तों यह कुछ था लदमा गाउं का ब्रामनी अस्थान जो कि सैक्रो वर्स पुरानी है और इस मंद्र के कई ऐसी कहानिया है जो मैंने आपको वीडियो में बताने की कोशिस की पंडिजी के माध्यम से तो होफुली आप लोग को यह व्लोग अच्छा लगा होगा औ और वीडियो पसंद होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने सभी को लाजिस के साथ सेर करिएगा और अभी तक अपने भाई को इस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जल से फॉलो कर लिजे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है साथ इस फेसू पेज पर फॉलो कर लिजे तो मिलते जल्द एक नए ब्लॉग में तब तक के लिए धन्यवाद